हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल bhattsaabgaming में। तो मैं आपके सामने एक और नई वीडियो लेके आ गया हूँ। आज की वीडियो भाई लोग आपके लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग और नॉलेजफुल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ क्यों गरेना बार बार लेजेंडरी पे लेजेंडरी चीज़ें रिटर्न पे ला रही है, जैसे pokermp40 होगी, titanscar होगी और bloodmooninqubator हो गया। भाई लोग मैं आपको एक एक चीज़ एक एक पॉइंट के साथ समझाने वाला हूँ। और गाइज इस वीडियो में मैं आपको गरेना का काला सच भी बताने वाला हूँ, जिसे सुनकर आप सारे शॉक होने वाले हो। सो भाई लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहना ताकि आपसे कोई चीज़ छूटे ना। और गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इसे मेरे चैनल पे कोई भी नया है या फिर मेरी वीडियो पहली बार देख रहा है तो सबसे पहले आके गाइस वीडियो को लाइक कर दो, उसके बाद लाल करके बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइस बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो ताकि इन फ्यूचर में जब वीडियो डालूं मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। जल्दी से आके गाइस इन तीनों स्टेप्स को फॉलो कर दो क्योंकि ये बिल्कुल ही फ्री है। सो भाई लोग ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस आपको तो पता ही है freefire पेड फायर बन चुकी है। अब भाई लोग freefire बिजनेस फायर भी बनती जा रही है। अब ये हमारी पहले वाली freefire नहीं रही जहां बंदे मजे करने और गेम खेलने आते थे। सरासर गरेना ने freefire को बिजनेस फायर तो बना ही दिया है और अब ये बस पैसे वालों का गेम रह गया है। गरेना अपनी भूखी नीयत और अपने नंगे नाच के लिए तो पहले से ही बदनाम है। एक बार तो गरेना ने सीजन वन टू फाइव के लाइट पासिस को लक रॉयल में डाल दिया था एज अ स्पेशल सेक्शन।
भाई लोग गरेना इतनी पैसों की भूखी है, गरेना ने 500-500 डायमंड्स के बंडल्स को 2500-2500 डायमंड्स में बंदों को दिया। गाइज रेयर आइटम किसे कहते हैं? जो बहुत कम बंदों के पास हो। गाइज रेयर आइटम को रेयर ही रहना चाहिए, पर सिर्फ पैसे के लालच में गरेना उन रेयर आइटम्स को इवेंट्स में बांट देती है।
भाई लोग लाइट पासिस तक तो ठीक था, पर अब गरेना ने कुछ ज्यादा ही हद पार कर दी है। भाई लोग गरेना इतने रेयर रेयर इंक्यूबेटर्स को रिटर्न में ला रही है। सो भाई लोग फाइनली मैं आपको बताता हूँ पॉइंट टू पॉइंट गरेना ऐसा कर क्यों रही है। उसके बाद भाई लोग मैं आपको गरेना का काला सच भी बताऊंगा। सो सबसे पहले चलते हैं फर्स्ट पॉइंट की ओर। सो गाइज हमारा फर्स्ट पॉइंट है taking advantage of public addiction. Guys आपको तो पता ही है इंडिया में freefire का एडिक्शन बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। भाई लोग बंदों में जितना गेम खेलने का एडिक्शन नहीं है उससे ज्यादा डायमंड परचेज करने का या फिर नई नई चीजें खोलने का एडिक्शन है। और इसी एडिक्शन का गरेना बहुत ही गंदा फायदा उठा रही है। और ये एडिक्शन उन बंदों की वजह से फैल रहा है जो freefire में बस डायमंड उड़ाने आते हैं, नई नई चीजें लेने आते हैं और बस अनबॉक्सिंग करने आते हैं। भाई लोग मैं किन की बात कर रहा हूँ आप समझ गए होंगे, क्योंकि समझदार को इशारा ही काफी है।
भाई लोग गरेना को पता था इंडियन सर्वर में titanscar की मांग बहुत ज्यादा है, पर वो पहले भी तो titanscar दे सकते थे, पर उन्होंने bloodmoon पहले दिया। मैं बताता हूँ क्यों भाई लोग, क्योंकि गरेना एक बहुत चैंट कंपनी है। गरेना को पता है बंदों ने स्टोन और डायमंड संभाल के रखे होंगे, पर गरेना चाहती थी कि वो उन्हें वेस्ट कर दें, इसलिए उन्होंने bloodmoon का इंक्यूबेटर पहले डाला और उस इंक्यूबेटर में 90% डिस्काउंट भी दिया ताकि बंदे अपने सारे डायमंड्स और स्टोन्स को उड़ा दें और उनके पास एकदम जीरो डायमंड बचे, ताकि बाद में जब गरेना titanscar को रिटर्न में लाए बंदे भर भर के डायमंड टॉप अप करें उस titanscar के लिए और गरेना को भर भर के पैसे मिले। और भाई लोग ज्यादातर बंदों के साथ ऐसा ही हुआ, उन्होंने 10-10 वाले स्पिन के चक्कर में bloodmoon वाला इंक्यूबेटर तो निकाल लिया, पर जब titanscar का इंक्यूबेटर आया तब उनके पास एक भी स्टोन नहीं बचा था। सो भाई लोग ये तो हो गया फर्स्ट पॉइंट। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट की ओर।
सो गाइस हमारा सेकंड पॉइंट है न्यूज ऑफ पबजी अनबैन।
भाई लोग जब से गेमिंग कम्युनिटी में ये न्यूज़ आई है कि पबजी अनबैन होने वाली है, तब से गरेना की फटके चार हो चुकी है।
गाइस हम सबको पता है freefire एक बेस्ट गेम है, जिसकी वजह से पबजी बैन होने के बाद पबजी के बहुत से बंदे freefire खेलने लग पड़े थे। उनमें से कई बंदों को freefire पसंद नहीं आया, वो उनका लॉस है, पर बहुत से बंदों को freefire बहुत ही अच्छा गेम लगा था। भाई लोग उनको freefire इसलिए बेस्ट गेम लगा क्योंकि पबजी के मुकाबले freefire बहुत ही कम पैसों में चीजें प्रोवाइड करके देता है। जैसे पबजी में रॉयल पास और यूसी बहुत ही ज्यादा महंगा होता है, पर पबजी के मुकाबले freefire में इलाइट पास और डायमंड्स बहुत ही सस्ते में मिलते हैं। इसलिए भाई लोग उन बंदों को freefire बहुत ही बेस्ट गेम लगा था, जिसकी वजह से वो पबजी वाले बंदे भर भर के डायमंड टॉपअप कर रहे थे और इलाइट पास ले रहे थे, जिसके कारण गरेना को बहुत ही ज्यादा फायदा हो रहा था। गरेना नोट पे नोट छाप रही थी। पर भाई लोग जब से पबजी अनबैन होने की न्यूज आई है, गरेना की फटके चार हो चुकी है, क्योंकि भाई लोग गरेना को पता है अगर पबजी अनबैन होगी तो ये ऑडियंस फिर से पबजी के पास चली जाएगी और उसे बहुत ही ज्यादा लॉस होगा। अपना लॉस बचाने के लिए और उन पबजी वाले बंदों को freefire में बनाए रखने के लिए गरेना पिछले सारे इंक्यूबेटर्स को रिटर्न में ला रही है, ताकि वो पबजी वाले बंदे उन इंक्यूबेटर से अट्रैक्ट हो जाएं और वो परमानेंटली freefire में रहें। सो भाई लोग ये तो हो गया हमारा सेकंड पॉइंट। अब चलते हैं थर्ड पॉइंट की ओर। सो गाइज हमारा थर्ड पॉइंट है इंक्रीज ऑफ 9 साल की ऑडियंस। गाइज आपको तो पता ही है हमारी freefire में 9 साल की ऑडियंस बहुत ज़्यादा है। जितनी हमारी freefire की कम्युनिटी में मैच्योर ऑडियंस नहीं है, उससे ज़्यादा 9 साल की ऑडियंस है। उस ऑडियंस का गरेना बहुत ही गंदा फायदा उठा रही है। गरेना को पता है अगर उस बच्चा ऑडियंस को कचरा भी दे देंगे तभी वो बच्चा ऑडियंस आंख बंद करके खुशी खुशी उस कचरे को भी डायमंड उड़ा के खरीद लेंगे। ये जो pokermp40 का इंक्यूबेटर आया है ये एकदम यूजलेस है, फिर भी 9 साल की ऑडियंस ने किडनियां बेच बेच के डायमंड उड़ा उड़ा के pokermp40 को निकाल लिया। अब मैं आपको बताता हूँ ये pokermp40 का इंक्यूबेटर इतना यूजलेस क्यों है। भाई लोग सबसे नीचे वाली जो pokermp40 है ब्लू वाली, उसके एट्रीब्यूट्स बिल्कुल क्लाउन MP40 की तरह है जो कि स्टोर में अवेलेबल है, और जो रेड वाली pokermp40 है उसके एट्रीब्यूट्स बिल्कुल जो रेड बनी वाली MP40 है उसकी तरह है, और जो ग्रीन वाली MP40 है उसके एट्रीब्यूट्स बिल्कुल मैकेनिकल MP40 की तरह है जो कि स्टोर में अवेलेबल है।
और जो सबसे बेस्ट MP40 है वो सबसे टॉप वाली MP40 है येलो कलर की, क्योंकि वही सबसे डिफरेंट है और सबसे ओपी है। और अगर कोई 9 साल की ऑडियंस नीचे वाली MP40 निकालने वाला है तो वो अपने डायमंड वेस्ट ही कर रहा है, क्योंकि उनके जैसी MP40 store में अवेलेबल है। सो गाइज ये हो गए 3 पॉइंट जिसके वजह से गरेना भर भर के लेजेंडरी चीजें वापस ला रहा है। सो गाइज अब मैं आपको फाइनली गरेना का काला सच बताता हूँ।
सो भाई लोग गरेना का काला सच ये है, गरेना बहुत ही सेल्फिश हो चुकी है। ना गरेना प्लेयर्स की परवाह कर रही है ना ऑडियंस की परवाह कर रही है। इसका सबसे बड़ा सबूत ये है, अगर गरेना को titanscar को वापस लाना ही था तो वो सबसे पहले titanscar को वापस लाते, वो bloodmooninqubator को वापस नहीं लाते। चलो वापस लाया ही लाया, उसे डिस्काउंट में भी दिया। मैं इसका आपको कारण बताता हूँ। भाई लोग उस इंक्यूबेटर को इन्होंने डिस्काउंट में इसलिए दिया ताकि बंदे अपने सारे स्टोन्स को और डायमंड्स को वेस्ट कर दें, ताकि जब भी वो titanscar को रिटर्न में लाएं बंदों के पास जीरो डायमंड हो और वो भर भर के टॉपअप करें titanscar को लेने के लिए और गरेना भर भर के पैसे कमाएं। एट लास्ट गाइज इसका रिजल्ट ये निकलता है, गरेना लेजेंडरी चीजों को वापस तो देती है, पर गरेना ये नहीं चाहती कि बंदे उसको सस्ते मिलें। सो भाई लोग इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो सबसे पहले आके गाइस वीडियो को लाइक कर दो, उसके बाद लाल कलर के बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइस बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो, ताकि इन फ्यूचर में जब वीडियो डालूं मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले है। जल्दी से आके गाइस इन तीनों स्टेप्स को फॉलो कर दो क्योंकि ये बिल्कुल ही फ्री है। सो भाई लोग पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। I hope आपका दिन शुभ रहे।